जै मातादी दोस्तों एक बर फिर आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल पर जिस पर हम आपको बताते हैं असली वशीकरण के मत जी हाँ यहाँ यहाँ पर आपको जो मंत्र बताये जाते हैं जो विध्या जो तरीके आपको बताये जाते हैं इनका तोड पूरे भ्र लोग आपने कर लिया तो वे इंसान पाउम्र के लिए सरफ और सरफ आपका हो जाता है हमेशा के लिए वो आपके आसपास ही रहना जाता है आप से कहीं दूर वो जाना ही नहीं जाता और आज जिस तरीके के मैं बात कर रही हूँ वो तो इतना सरल इतना आसान है कि इस को आप अपनाईए और उन्हें अपना बनाईए जी हाँ आज हम बात करें हैं गुलाब से वशी करन के बारे में तो आज मैं आपको बताऊंगी कि मात्र एक गुलाब के फूल से आप कैसे किसी को सिर्फ और सिर्फ एक मिनिट में वशी करन कर सकते हैं उसे अपना बना सकते है मात्व साथ सेकिंड में और यह कैसे हो सकता है यह सब मैं आपको बताऊंगी लेकिन उससे पहले एक बात मैं आपको बता दूँ दोस्तों कि यह जो वशीकरन है यह इतना प्रचंड है कि अगर एक बार इसका आपने प्रियोग किसी पर कर दिया तो वो आप कभी भी नहीं तो वशीकरन है और इसका असर कभी भी समाप्त नहीं होता तो आईए मैं आपको बताती हूं कि गुलाब के फूल के प्रियोग से मात्व साथ सेकेंड में किस तरह आप किसी व्यक्ति को वशीकरन कर सकते हैं किसी को अपना बना सकते हैं दोस्तों जैसे कि यह गुलाब का फूल है इसी के मात्र एक इसी के प्रियोग से आप किसी को वश में कर सकते हैं यह जो गुलाब का फूल है इस गुलाब के फूल को आपको अपने दाईने हाथ मर रखना है और जो मंत्र में आपको बताने जा रही हूं उस मंत्र का साथ बार उचारन करना है और गुलाब के फूल को लेकर आपको एक ऐसी जगा जाना है जहां नधी या नाला हो और जो नाला है वो भी गंदा नाला नहीं होना चाहिए उसका पानी साफ और स्वच होना चाहिए वहां जाकर आपको दाईने हाथ में गुलाब का फूल लेना है और 7 बार मंत्र का उचारण करना है लेकिन इस बात का ध्यान रहे कि मंत्र उचारण करते समय उस व्यक्ति का ध्यान आपको करना है जिसको आपको वर्षमी करना है और मंत्र जो मैं आपको बताने जा रही हूँ वो मैं आपको बार-बार बता रही हूँ की बहुत ही सिध्ध मंतर है इस मंतर के प्रियोग से जो वशी करण होता है वो वशी करण हमेशा के लिए होता है कभी भी उस वशी करण को हटाया नहीं जा सकता और वो मंतर है ओम, क्लीम, क्लीम जी हाँ, आप किसी नधी या नाले के पास जाहिए साफ और स्वच पानी होना चाहिए उस नधी या नाले का इस बात का खास तोर पर ध्यान रखे और दर्श को एक और बात का आपको खास तोर पर ध्यान रखना है कि जब भी आप इस विधी को करें तो आपको कोई भी देख नहीं रहा हो आपके आसपास कोई और ना हो, क्योंकि अगर आपके आसपास कोई और होगा, तो इसका प्रभाव आपको रिजल्ट में जरूर दिखाई देगा, तो इसलिए इस बात का ध्यान रखें, एक बहते हुए नाले के पास जाईए, यह जो गुलाब का फूल है, इस तरह इस तरह साथ बार इस मंत्र का जाप करें, ओम, क्लीम, क्लीम, ओम, क्लीम, क्लीम, जी हां दरश को, इसी मंत्र का आपको साथ बार जाप करना है, और इस साथ बार जाप के बाद, इस मंत्र को जो गुलाब का फूल है, इस गुलाब के फूल को आपको बहते हुए जल में प्रभाग क इतना कर दिया तो उसके सर्फ हो सर्फ 60 सेकंड बाद उस व्यक्ति का आपके पास फोन आएगा और वो आपसे कहेंगे कि वो आपसे बे इंतहा मोहबद करना चाहते हैं आपसे मिलना चाहते हैं आपसे बात करना चाहते हैं आपके विना रह नहीं पात और ये भी हो सकता है कि वो साक्षात आपके सामने आकर खड़े हो जाएं आपसे मिलने के लिए। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी जिंदिगी में भी ऐसा हो, जो आपसे रूट गए हैं वो मान जाएं, आपका प्यार आपको वापस मिल जाएं। तो इस तरीके को, इस विधी को जरूर अपनाईए और मात्र एक गुलाब के फूल से सिर्फ हो सिर्फ 60 सेकेंग में किसी भी व्यक्ति को अपना बनाईए। दोस्तों, मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको किसी भी प्रकार की दिक्कत है, कोई भी समस्या है, तो आप हमारी गुरू माता जी को दिये गए नमबर पर कॉल कर सकते हैं। ये आपको पूर्टहा लाब देता है। दर्शकों जो बाते मैंने आपको बताई हैं, उन बातों का खास तौर पर ध्यान रखेगा, कि जब भी आप इस विधी का प्रियोग करें, तो आपके आसपास कोई भी ना हो, सिर्फ और सिर्फ आप हूँ, आप अकेले हों, तभी ये असर करेगी अन्यत, अगर किसी ने आपको ये विधी करते वे देख लिया, तो इसका असर समाप्त हो जाएगा। चैमाता दी दोस्तों।